दोस्तों हाजरें एक होग वीडियो रिपोर्ट लाके थे आज एक बहुती गंबीर विश्यों ते गलबा थोडेनाल करनी है बरखास डियेसपी बलविंदर सेखों नू गिरफतार कर लिया गया है बलविंदर सेखों ने एक साथी जड़े रहने प्रदीफ शर्मा जोकी पिछले कुछ हफ्तेया महीनया तो जज़ान दे खिलाब भाई कोट दे खिलाब बयान बाजी कार दे होए नजर आ रहे सन एक दोवादी गिरफतारी दे हुकम दिते गएने बलविंदर सेखों इस वक्त हिरासर दे विच ने दे चौवी फर्वरी नो उना नो कोट दे विच उसे बैंच दे सामने पेश किता जाएगा जस्टिस संदा वालिया ओही जाजने जिना दे सामने कुछ दिन पहला बलविंदर सेखों रहे सन अदालत ने नो सद के उसे वक्त कोट दे विच भी एक नोटिस दें दी गाल कही सी लेकिन हुन इस केस दे विच बलविंदर सेखों दी जीडी गिरफतारी है उस दे पिच्छे दा पूरा दा पूरा संदर्ब दे कटना करम है आज इस विडियो दे विच यसनों समझन दी कोशिश करनी है लेकिन इस वीडियो दे शुरुआद दे विच मैं थोनो पहला दा पश्ट करना की एक बहुत ही unfortunate ते मंद पागा कटना करम है जो की नहीं सी वाप परना चाहीदा लेकिन at the same point in time अदालत दी एस कारवाई दे पिछे दी merit डी merit ते उन्हां ता जड़ा तर्क है उसनों आज समचन दी कोशिश करांगे हलाकी दुनिया पार दे विच्चों पंजाब दे विच्चों एस तरीक के दे प्रतिकरम आरेने की डीसपी बलविंदर सेखों दे नाल गलत हो रहा है उन्हां दे नाल तक्का हो रहा है लेकिन एस सी ले खुद बलविंदर सेखों तयार बर तयारसन उन्हाने पहला ही एक आल कहती सी कि उन्हानों जेल विच पाया जाएगा या फिर उन्हानों मार मुकांडिया कोश्या भी हो सक दियाने तो इस सारी गलना बाता विच ने लेकिन आज मैं गल एक करनी चाहाँगा कि इफैसला अदालत दी अवमानना दा किमें बनदा है क्यों नौबत एस महारे तक पहुंची जिते बलविंदर सिंग सेखों दी गिरफतारी दी लोड ते गुंजाईश पैदा होई गलना कीतिया गईया ने लेकिन कई बार ड्रग्स दे केसा नूँ ठीक बेदभी दे उना केसा वांग कलब करता जानदा है मिक्स करता जानदा ते इस चीज दी समझ बनन ही नहीं दित्ती जानदी कि केड़ा केस केस मतलक है हुना थे एक बहुत बड़ा संसा लोका दे मना देविच अक्सर ये भी रहन दा की पूरो दा पूरा रोडा ते कटना करम जेड़े ड्रग केस देना जुड़या होया है है ओकेडियां तफ्तीशा ने सो दो लग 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 ड्रग दिया तफ्तीशा अधालता देविच पईयां सान एक ता पोला ड्रग स्केंडल दा सुव मोटो अधालत वल्नों जेड़ा केस अग्ग तोरया गया शशैकांध साबगा जेड़े डीजी पी सी ओना वल्नों लिखी गी चिथी देता आरूते अधालत ने उस केस अग्गे वदाया ते जस्टिस सूरेकांथ ही ओ जाजसान जिना ने उस केस नू अग्गे तोर्या भी थे अलाग अलाग पढ़ाओ थे इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट दे निरिंजन सिंग वर गे ओ अफसर जोगी डिप्टी डिरेक्टर सन उना अफसरा नू प्रोटेक्ट भी किता उननों रोकिया भी तो एही जस्टिस सूरेकांथ जो की बहुती इंस्ट्रूमेंटल सन पोला ड्राग केस दी इन्वेस्टिगेशन दे अलाग अलाग पढ़ाँ दे बड़ी ही एहम ते सही जैनुन पुमिकासी उननों दे खिलाप ही जड़े बरखास डियस्पी मलविंदर से जिखो है गेने उनना बोलो इल्जाम लाएगे इल्जाम होनी लगने शुरू हो इने कुछ व्यक्तिकत लेवल दे उत्ते भी इल्जाम बाजी होई है लेकिन पोला ड्राग स्कैंडल या फिर ओ केस जिस की विक्रम सिंग मजीठिया नाम जटसन ओ केस इस ताजा कटना करम देनाल केस ओ चुड़दा है जिस विच की पंजाब पुलस दे अफसरान दी खाना जंगी जिस दा हूं तो थोड़ी देर पहला मैं जिकर कीता ओ एक बहुत बड़ा फैक्टर सी तो किस तरीके देनाल पंजाब दा डीजीपी दिनकर गुपता नो लान दे चक्रा दे विच सुरेश औरोडा नो एक्स्टेंशना दितनी है गई है जदो दिनकर गुपता उस क्राइटेरियन दे विच आगे उस तो बादो नो पंजाब दा डीजीपी लाता गया तकरीबन चार सबाचार सालों पंजाब दे डीजीपी रहे पंजाब दा डीजीपी लगन दी कवाय द दे हेट एक नवा जड़ा ड्रग दा केस खुले हा ओसी सीय ये दा इंस्पेक्टर इंदर जीट जिसनों की जलंदर तो गिरफ्तार किता जानदा है ओ इंस्पेक्टर सी जिसने ना दे उते पंजाब दे विच ड्रग रिकावरी दा साब तो बड़ा रेकॉर्ड बोलदा सी इस नों तकरीबन बारा किलो ड्रग दे नाल जसे विच हैरवन समैक वगरा सी एके संताली रैफल ते कुछ गोली सिक्का वगरा इस दे नाल पंजाब दी स्टीएफ जो की हर प्रीत सिद्धू पंजाब दे ADGP जड़े स्टीएफ दे हुंदे ने उना हेट काम कर रही हुं इस नों बिच ले आनदी कोशिश किती गी सो राजीत दाना इंस्पेक्टर इंदरजीत दे केश देनाल जोड़ता है ते राजीत दे जरी ही सुरेज औरोडा नों इस केश दे बिच लिंक करनी कोशिश सी जिमें ही सुरेज औरोडा लिंक होन ते नाल दे नाल ही दिनकर लेकिन इना कोश्या देवी चोनी कामया भी नहीं मिल सकी, इंस्पेक्टर इंदरजीत नूँ भी गिरफतार कीता गया, राजीत सिंग उत्ते भी हाथ पाये गया, राजीत सिंग जाके हाइकोट खड़ा हो गया, हाइकोट ने इक वक्री SIT बनाती थे, ओस SIT दा मुखी लाता SS चटोपादय नूँ, SS चटोपादय एक अजेहे अफसरसन जो खुद भी ओस DGP दी दोड़ देविच सान, सो अदालत देविच दिथी अजेही बाणगी कि एक पास सिधार चटोपादय ते पंजाब बुलस दी STF, अपनी कारवाई कारई सी, इंस्पेक्टर इंदरजीत राजीत सिंग देनाल जुड़े होए मामने आदी जड़ी तफ्टीक सी, ओना दे हाथ विच आगी, ते एना अफसरा दे जरिये सुरेश अड़ाते दिनकर गुपता होते हाथ पवे, एस चीदियां कोशन तेज हुई है, ता ए जड़ी हाई कोड दे विच रिपोर्ट सिध दे जरिये सुरेश अरोडा या दिनकर गुपता, उना दिया कुछ कथत संपत्तियां दा जड़ा वे व्यवरा सी, हसाब कताब सी, उना नू राजीत सिंग दे इंस्पेक्टर इंदर जीत सिंग देना लिंक करन दियां कोशिशां, संबावत कोशिशां रहियां हो सक दिया दे जरिये जड़ा निशानना सी असल दे विच ओ पंजाब दे ओस वक्त दे पविख दे मुखी बननवाले जड़े सी दिनकर गुपता ओसन एस पूरी दी पूरी कवायत दे विच क्योंकी मामला अदालता दे विच ठंडा पे आ रह गया, ए रिपोर्टा नो दबा के रख गया, जो दिनकर गुपता दा भी जड़ा कारजकाल सी डीजीपी अधे रहन दा ओ भी खतम हो गया, दूसरे पास से जड़ी पोला ड्रग केस दी सिट बनी सी या स्टी एक रिपोर्ट ना सन जिस दे विच असल कारवाई इंफोर्स्मेंट डिरेक्टरेट ने कीती सी, ओ प पुछ गिच कीती गई, जो की कीती जाड़ी चाही दी सी, उनमें आज कारणा हां कि तुसी दोमें केस सानू, दोवे वाख वाख ड्राग्ज दे केस सानू समझ चुक के हो, ते दूसरा केस असेंशली ड्राग दा केस काठ है, लेकिन ड्राग दा केस भी है, लेकिन ड्राग दे केश दे जरीये पंजाब दे सीनियर पुलस अफसरा नों डीजीपी दे और दे तो बैठन दी पूरी दी पूरी जड़ी कोशिश कवायत सी और दा हिस्सा सी दूसरे पास दी जड़ी लॉबी सी यानि कि सुरेश रोडा ते दिनकर गुपता वर गे पुलिस ऑफिसर सन उन तो सवाल जवाब जड़े सी कीते गए जिस दी शिकायत सिधार चटोपाद है ने उस वक्त अडालते बीच भी कीती तो नों याद होएगा या शायद नहीं भी याद होएगा लेकिन मेरी रिपोर्टा एदे उत्ते बणियां हुई है ने जड़ों की पुलस दे इना जड़े अफसर सी सिधार चटोपाद है देनकर गुपता सुरेश अरोडा इस लेबल दे जड़े अफसर सी इवन सुमेज सिंग सैनी बगएर उस वक्त होया करदे सान लेकिन उस तरीके दिना पिक्चर दे बीच नहीं सान हर्पी सिध्धू खाना जंगी इस लेबल दे बा भयान जड़ा है ओभी वुख मंतरी ओफिस नो जारी करना प्यासी सुए पूरी दी पूरी लड़ाई नशे दे तसकरा नो पुलस अफसरां दी सरप्रस्ती किस हद तक मिल दी है ओस गल्दी लड़ाई ता सी ही लेकिन इस दा वड़ा कारण सी पंजाब दे डीजी पी दे और दे उत्ते कौन बैठेगा ते किस नो बैठन तो रोक्या जावे पंजाब दे बिच जिनने भी आईपेस अफसर जारा तर रहे ने उनने एनने साल या एनने दहाके तक काम किता है इस दिथियां पहलना पैदा नहीं हूं दिया ते लेकिन जदों कोई क्रिटिकल स्टेज आजन दिया यानि कि किसी अफसर दे डीजी पी ओदे ते बैठन दी स्तिती हुं दिया तो इस वक्त भी पंजाब दे बी चोहिश्ती थी तिया ते आज जी तुसी ओफिशेटिंग डीजी पी गौरव्यादव दे सिनारियों वेखो तो इस वक्त भी बह किसी अफसरे किलाफ केस बनाए जान देने जो कि फिर सालना दालतां दे बीच लटक रहन देने ओधी क्लासिक मिसाल इस केस दे बीच भी मिल दी है पंजाब दे बीच आज भी हो रहे है तो आज एड़ा से टाला केस हैगा जिस विच की रिपोर्टां हाई कोड दे भीच ख समझ बिच आ सके बलविंदर सिंग सिखों इस हट तक ठीक ने कि नशे दी तसकरी जिसने की पंजाब दी जबानी नो बरबाद किता हुए है उना तसकरा नो जड़ी सरप्रस्ती पुलस अबसरावलों मिल दी है जे उना मुतलक कोई अदालत दे बीच रिपोर्ट पई है त उसनो नश नो नशर होना चाहिए अदालत दे बीच एंटने साला नो दवे रखन दा मतलब दी है तो इस पक्षूता थीक ने लेकिन इस लिए कि अदालत दुछ आed नो जिम्मेबार ठैराय जासकता है तो यह दालता नो जिम्मेबार ठैराय जा सकता है तो उसलबंगी श सटल डिफरेंस है क्योंकि एस वीडिय नूँ ते इस पूरे कटना करनू बहुत से अजे हैं नौजवान देख रहे ने बहुत से अजे हैं पत्रकार भी वेख रहे ने ते बहुत से अजे हैं ओ लोग जोकी इंफ्लुएंसर ने पबलिक ओपीनियन बनन दे विच बिल्ड करन है कि तुसी किसी भी जज़ दी किसी भी अदालत दी जजमेंट नूँ क्रिटिसाइज कर सकते हो मिसाल देता और ते मेरे इस चैनल यूट्यूब चैनल रिटेश लखी अनप्लाग दे होते मैं एहुजी टोगाट चार या पंच रिपोर्ट ना जिस विच की अदालत दिया जजमेंट्स दे अंध्यां सार ही मैं 21-22 दिना दे विच रिपोर्टा बनाईयां बेदवी दे केसां दे जदो कुमर विजे परताब दे सिट टूट दी है उस केस दे विच मैं अदालत दे जड़ा जड़ा फैसला सी उस दे विच की नुक्सी उस दे विच की कमिया खामिय गलतियां सी उसुते रिपोर्ट बनाईया बेकरम सिंग मजीठिया नो जिस दिन बेल दिती जाती है अदालत ने केड़े पक्खा नो नहीं बाचया या अदालत दे फैसलिया नो ना सिर्फ चैलेंज कीता बलकि मैं उना दे विच जड़ियां भी मेरी समरा था या मेरी समझ दे मताबक कमिया सन या उना दे विच खोड सी मैं उसनों हाइलाइट करना दी कोशिश कीती तो ए अदालत दी अमानना दे दारे दे विच नहीं आदा एक कंटेंट आफ कोड नहीं बाहन सकता क्योंकि तुसी कोड दिया जाजमेंट्स नो चैलेंज कर सकते ओ तूदा एक्स कि यelets दिते है ओडर दी नुक्ताचीनी करन दी बजाए तुसी उना जज़ां दी नुक्ताचीनी एस अधारोते कार देओ कि एस ज़ज दा एस ओडर नो देळदे एक कारण रहे हो सकते ने उना देना तुसी मोटिब एट्रिविट कार देओ एक केन्देओ कि जजां दे ज सकते ने लेकिन उस दा में मक्सद एई है कि अदालत दे विच साठी निया परनाली दे विच जड़ा परोसा लोकां दा है हडांकि मैं इनी कहांगा कि लोकां दा परोसा उन्ना साठी निया विवस्था दे विच है जान दे होते एक एक दबा पाओ, प्रेशर पाओ, कि जी तुसी ता रिश्वत खाई हो सकती है, तो नो ता किस ने इंफ्लूइंस किता हो सकता है, ओ स्टेज दे विच एक कंटेंप्ट आफ कोट आंद है, सो अदालतानिया जज्जमेंट्स उते जनोवी डिस्कॉशन होंदी जिस विच की तुसी जजमेंटानों पुल के जजजान दे होते, विक्ति गते, पर्सनल अटैक्स करने शुरू कर दोते, उना दे जजजमेंट दें दे, कारना दे पिछे मोटिव्ज एट्रिब्यूट करो, तो जड़े भी लोग देख रहे ने, ओस चीनों समझन की कंटें केडियां स्तिथियां दे बिच लाग हुआ, इसना मतलब यह ने भी कि तुसी अदालता दे ओर्डरानों डिसकर्शी नहीं कार सकते, और दिक्री डिसेजन नहीं कार सकते, ते जजजान दे खिलाब तोड़े कोल अजेहियां गल्ला बातां है गिया ने, उननानों सबूतना इस दी शेकल दे बिच रखो, उते बिच कोई संसानी होना चाहिदा, तुसी यह नहीं कह सकते कि जजज पैसे खांदा है, इसनों मैं नंगा कर दाएंगा, इसनों मैं पोल पटी खोल दे आंगा, ते ओ चीज़ां तो उसी कही जओ, इसनों अदालता दी कारवाई नू दे दबापान दी कोशिश कार रहे हो, उसनों किसे ने किसी तरीके नल सिद्दे, आसी तरीके नल डारदा महौल क्रिएट करके, अपने बयाना दे जरी एक माइंड गेम प्ले करके, अदालता नों परभावत करन दी कोशिश कार रहे हो, ते इस केस दी जज़ाजमेंट है, जो भास्त भी यां ते दुखी भी यां, अज देखो, बहुत से लोग देख रहे हो, जो कि बलविंदर सेखो दे नाल सॉलिडियाइट दे विच ने, तै मैं भी बलविंदर सेखो दे नाल हाँ, इस पक्षो कि अदालतां दे विच जड़ी कारवाईयां हो रहे हैं, जिस तरी के देनाल चीजानों डिले किता जानदा है, प्रोक्रास्टिनेशन हो रही है, बहुत ही सेंसिटिव केसां देऊते, पब्लिक हित ते इंटरस्ट दे विच जुड़े होए मुध्या देऊते, अदालता भी मुख दर्शक कही वार बाणके बैठी है रहें दियाने, उना मुध युदरान एक शब्द कंजर शब्दा प्रयोग किता सी, ते मैंनों क्या सीखा की, ठीक है अपमा इस चीज नों कट्टे नहीं है, लेकिन तुसी कुट्धा कंजर एस तरीक के दी शब्दावली ता क्यों इस्तेमाल कर दो, तो नों सब पाशा दे विच, मर्यादा दे देखी, इस प्रॉबलम नों मैं एंटिसिबेट पहलना कर रहा है, सीवन खुद भी हो इस चीज मांदे सन की, जिस तरीक के दे नों सिद्धा टकरा ने आप आलिका देना ले रहे है गिने, इस ना नतीजा एही होना है, उन्हादा जिड़ा गालक करन दा तरीका है, या उन जिम्मेबारी बन दिया कि असी सबूत ले आई है, मैं एक इंटर्व्यू देख रहे है, आसी बलविंदर सिंग सेखो हो रहा दा पिछे, उन्हाद एक पत्रकार ने पुछा जी कि इस चीज़ा तोड़े कोल की सबूत है, जिड़े तुसी इल्जाम ला रहे हो, उन्हादे इस चीज़ा कोई इंदाजा ना होए, तो बंदा अपनी सफाईयां दंदा परेगी मेरे के खिलाब जड़े अदार लगेने, बेबुनियाद है के ने, सो पहला तो नो इल्जाम लान तो पहला, इल्जाम लान दे वक्त तो नो अदार देना पहेगा, जे तुसी किसी भी हा जड़ा कोई गाल कर रहे हो, ताब बेदर होएगा तुसी ओना सबूतना नो पहला चीफ जस्टिस तक पर जो, इवन अदालता दे विच चिठियां, शिकैता पर जा सकते ने, हाई कोट नो पर जा सकते ने, सुपरीम कोट बिच पर जा सकते ने, तो इवन मीडिया दे इना सबूतानों खोलनांगे, उस दा मत्रब यह है कि तुसी कोई दबाज पान दी कोशिश कर रहे हो, कोई अजे ही mental exercise है जिस दे तहट कि तुसी अदालत दी कारवाई नू परवावत करना चांदे हो, मैं भी उसनों ठीक नहीं मानदा, मेरे असामनल अदालत दा एक फैसला होना सुभाविक सी, जिस level दे उत्ते, जिस मयार दे उत्ते आके बयान बाजी हो रही सी, जजानों जिस तरीके दे नल विक्तिकत तौरते target कीता जारे सी, जज सही ने, गल्त ने, मैंनों नहीं बता, उते इल्जाम लगा के ए आस करनी की, जिस उते तुसी इल्जाम लाया है, वो अपनी सफाई दे विच अपने सबूत पेश करे, एक कोई भी तरक नहीं है, एक कितों भी तरक संगत गालबात नहीं है, बल्विंदर सिंग सेखों, जिस cause दी, जिस motive, जिस लड़ाई, जिस मो होंदा है, हर चीज दा एक सलीका तरीका होंदा है, विभार दीक अपनी मर्यादा होंदी है, उना चीज अनोना प्रोटो कोज नूँ फॉलो करना बहुत जिरूरी है, एस सिस्टम दे विच अराजकता दा ओ महौल बनया नहीं है, जिस दे चालने है, आपां अदालता दे ज लोड है कि आखर नौबत एस पंदर तक पहुंची क्यों, कि में पहुंची, क्यों बलविंदर सिंग सेखो वर गया, प्रदीव शर्मे वर गये लोकानों आज मजबूर होना पह रहा है, अदालता दे बिच सील बंद होई, इना रिपोर्टा दानों सील बंद रखन दे पि बिच कोई Oversight Mechanism नहीं है, अधे बहुत बड़े-बड़े फैसले हो जानते ने, ति उना फैसले आनों जे किसने अउतली अदालत दे बिच नौती नहीं दिती, जे हाई कोड दे इक गलत फैसले खिलाफ सुप्रीम कोड दे बिच कोई बंदा नहीं गया, या उसने सुप्र आज मेरे सामने बिकरम सिंग मजीठिया तो लेके बीबी जगीर को और तो लेके जड़ी सिट पांग किती जान दिया बेद बीदे केसां दी, इना दे बिच कई जेहें जजमेंट्स पहियां ने, जिना दे उत्ते सवाल खड़े हुं दे ने, लेकिन ए मोहताज है गिया ने कि इना जजमेंट्स नो जे उतलियां के डालता दे बिच कोई चैलेंज कर देगा, तब फिर ठीक है, सुप्रीम कोर्ट अपनी समरत्था ते, अपनी योगता दे मुदाबब के एक सही फैसला उना केसां दे बिच सुना देगी, लेकिन कि हाई कोट अपना कोई भी ओवरसा इस वास्ते कोई कुछन वाला नहीं, कोई अकाउंटिबिलिटी नहीं है, सो माई लॉड, माई लॉड है किने, सो ए चीज साथे न्या पालिकादी के बहुत बढ़ी कमी-खामी है, ते बलविंदर सिंग सेखों दी आवास्ता बंद नहीं कराई जा सकेगी, होर बलविंदर सेखों ने जरी जुरत कीती है, बेशर पातर ने, बेशर पामें बलविंदर सिंग सेखों दे काम करन दे, गल करन दे, अंदास दे नाल, अपा सारे इतफाक ना रखे, लेकिन उना दे कॉस्ट दे नाल, अची अपने अपनों जोड के वेख ने, ते अदालतानों सोच आफ ना मिल पाए, उस तो बाद बलविंदर सिंग सेखों उपर के जी लोग पैदा नहीं होंगे, तब फिर अपमा जड़ा महाल दे रहे हैं, उस दिन आल अपमा की एक्सपैट करने हैं, किस तरीके दे लोग पैदा होंगे, तो आज दा ये जड़ा पूरा कटना करम है, अदालत दा जड़ा फैसला है, एक मंद पागा फैसला मैं इसनों कहांगा, बेशक अदालत ने अपने विजड़म दे विच ओना कोल भी कोई ज़ादा चारे नहीं सी रहे, क्योंकि होर कोई तरीका अदालता नों नजर नहीं आया थे, जड़े शबडाबली वर्ती गई है अदालता नों अपने ओवर्साइट मेकैनिजम नों ठीक करना पहेगा, जजिस जिस तरीके दे फैसले सुना रहे ने, बेंचिस जिस तरीके दे फैसले सुला रहे ने, उना फैसले आदी मेरिट्स जे अदालता खुद चेक करना, किसी पेटिशनर या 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 चिका करतावा नों इना चुनोतिया नों लेके अदालता विच जान दी लोड ना पव कर दो उना केसां दे विच कोई ता चेक एंड बैलेंस दा मेकैनिजम होना चाहिए जो कि मजूद नहीं है तहीं करके इस तरीके दिया स्थितियां बान रहे हैं लेकिन एक एक अर्ण प्रेसिडेंट स्थिति है इक टकरा है जो कि आण वाले दिना दे विच की रुख लेंदा है यह विखांगे लेगिन आज दी गालबात मैं एत्थों ताखी करना चांदा सी सो आज अपा इस वीडियो नो विराम दांगे ते आन वाले दो तिन दिना दा कटना करम देखांगे चोवी फरबरी नो अदालत दे विच की होंता है उस दिन अदालत दे विच की रुख र पांदा हां जस्टिस सूरेकांथ एक अजेहे जज रहे हैंगे ने जिना ने पोला ड्रा केस या ओस केस जिस विच की शशी कांथ जिने साब का डीजी पी ने उना दी चिथी दुखते दालत ने मुकदमा शुरू किता सी उस केस नो बहुत ही अग्य तक लगए ईडी दे न घरिंजन सिंग दी हर स्टेज जो ते हर पड़ा उत्ते होना ने इंदाद किती मदद किती इस केस दे विच उना ना बड़ा एहम रोल सी अज बहुत ही सोखे तरीके देना ले कहता गया कि जस्टिस सूरेकांथ दे बारे एक गल्ला बाताने उना बारे खुलासे करांगे क् मैं रिकॉर्ड दे उत्ते चलता है मैं जिनना रिकॉर्ड चेक किता है सिर्फ एही मामला नहीं पंजाब दे बीच प्राइवेट ट्रांस्पोर्टेशन दाड़ा वड़ा माफिया जिड़ा ऑपरेट करता है जस्टिस सूरेकांथ ने जिनने भी फैसले दिते ने पंजाब दे शक्सियत एक वखरा विशा है उस दी अपनी जिंदगी दे वी चोकी में रह रहा है विच्चर है एक वखरा सबाब हो सकता है लेकिन जो उसने अदालत दे वी चिक जाज हुन दे होए काम किता जे उस दे रिकॉर्ड नों भी पढ़े बगार एक्जामिन कीते बगार इ इस तो पहला भी कही चैनला दे भी जदो काम होया है असी जस्टिस सुरेकांत दे अलाग अलाग ओर्डर नों नरेंजन सिंग होना दे मुतलक कि जिनने भी ओर्डर नों ने पास किते जो भी कोवर साइट सी ड्रग केस दी इंक्वारी दे विच हाई कोट दे उस बेंच दी उसनों बहुत नेड़ता तो विख है सो मैंनों उना इल्जामा दे बिच बिलकुल भी साच नहीं लगदा हाँ कुछ एडिशनों गल्ला बाता है जे बलविंदर सिंग सेखों आडवाले देना बिच साजियां करनगे तो जरूर देखांगे समझांगे लेकिन बहुत से होर अफसर हैगे ने जिना दा कदे में ना सेखों साब दे मुहों नहीं सुनेया एस्टियाफ दे मुखी हैगे ने उस बारे भी बहुत गल्ला बाताने लेकिन आज क्योंकि समय नहीं है फेर केसे दिन इस विशनों छेड़लांगे लेकिन आज दी वीडियो दा मक्सद ही सी कि अदालत दे मानना दे कंटेंप्ट दी गालबाद करिये बलविंदर से एक होंदा कॉज उनना दा मोटिव एक सही मोटिव है लेकिन शाय तरीका या सलीका सही नहीं सी एसे करके उनना जेल भी जाना पया आज दी रिपोर्ट दे बिच मैंनों उजास्त दे हो बहुत बहुत तानवाद इस रिपोर्ट मों वेकर लिए थैंक यू सो मच छेती ही इस दी फॉल अप रिपोर्ट भी लेके हाजर हो मांगा